हेलो दोस्तों वेलकम टूमा यूट्यूब चनल तो आज हम लोग बात करते हैं जोगराफी की जनल नौलिज से लिटेट कोशन जोगी मैंनली जोगराफी से ही होगी जोगी जाना तर यह आर्मी होगा आर्मी का जीडी और कॉंस्टेवल का एकजाम होता है उसमें पूचे जा ओपतक तहुंत सुल अफियाि मैंक मह необходимо अफुर्ण सेक्रेटरि हुआ करतेता गुवर्मेंट और कॉलन ऩह HelISH करता था इंडिया तब फॉरेंग सेक्रेटरी था तो उसी की नाम से लाइन का नाम रखे गया ऐसे इंडिया और पकिस्तान को ला करती है जिसका नाम है रेड कलिफ तो यह फ्रस्ट कोश्टन हो गया है सेकेंड कोश्टन है लेर्ट इन्कीरिजिस टेंप्रेचर निबेस्टन एग्रोप मतलब में कौनसी ऐसी धार्ण पहती है जो टेंप्रेचर निकीरिजिस कर देज्याथी मतलब अगर्म करेंट हो तो यह नौर्थ एक्केट्रियल करेंड्यों कि जो भूमे दरेख है zero डिगरी equator लाइन कहते है उसका दस डिगरी Nord और 10 डिगरी South में रहती है तो अगर 10 डिगरी South होगा तो उससे South Equatorial current कहेंगे और अगर North में पूछा तो अब यूरोप तो North में पढ़ेगा ना तो इसका नौर्थ एक्टुर्य करेंट हो जागी बार्म करेंट होती है क्योंके आप टेंपरिचर बहुत जाना था को था है थाड़ कोश्चन है कि इसे मैं इंद्ट इसके इसका गलत होगया यह जमायका नहीं इसका चाइना होगा यह यह वह उसको यह नहीं होगा है इसका यह शाइना होगा जो कि इस एक साल में 36,000 मैटिक टन प्रेडिउस करता है सब्सक्राइब करता है इसका यह हो जाएगा इसके बात फूर्थ कोशन है इन बिच डिरेक्शन दा जियो स्टेशनी सैटेलाइट रोटेट जियो स्टेशनी सैटेलाइट किस डिरेक्शन रोटेट करते तो जी ओ मीन्स अर्थ होता जो अर्थ की एक्सस के अरॉंड रोटेट होती तो उसे कहेंगे जियो स्टेशनी सैटेलाइट जो की 36,000 किलोमेटर की हाइट पर रखी जाती है मतलब रोटेट होती तो जो वर्थ की होगी डिरेक्शन जो की बैस्ट ट्विस्ट है वह जियो स्टेशनी सैटेलाइट की होगी तो इसकी बैस्ट टू इस्ट हो जाएगी अब फिप्त नम्मर कोश्चन है पूना ग्रास लेंड इको रिजन पूना मैदान गास के मैदान कहां पर पाई जाते हैं यह कोशन है तो इस काउंसर होगा एंडिस माउंटेन यह रेंज है एक तरिया की परवस्त रंखला जो गई पूरबिश्ट की सबसे लंबी साथ हजार किलोमीटर इसकी लेंट है कर सौथ अमेरिकां पढ़ते हैं यह पूना ग्रास लेंड पढ़ता है पेरु और बोलिविय मैं तो फिल ठॉझांटोर हो गई उसका एंडिस माउंटेन होगा उसम समय कराशंफे गया तो पेरुयर भालिवा के तो कुछ पाटि है जो साथ न पढ़ता है थाawan के पीई जांदमने मिरतुका रंगिस्तान किसे कहते हैं तो यह अफगनिस्तान में है दस्त ए मारको यह इस देड़र्ट भ्डच अविघ्यृत मेरतुका रंग्जिस्तान एकिप घलमनडर निम्रुज प्रोवैंस है रख ता पर इसका द पर Minutes के सेंड माथे से वो रॉकी के क्लेस्क तरह हो जाता मतलब जैसे बालू को नहीं छोटे छोटे चोटे पार्टिकल्स होते दो ऊड़ते हैं उसी वज़े से इसे कहते है देज़ाट आप डेथ सेवेंथ कोशिशन पाथे यह है वाट इस दर टर्म used for line used to join place with the same mean temperature but is the term used for the line used to join place with the same mean temperature मतलब क्या term use करेंगे जहां पर दो इस्थान पर एक ही टेंपरेचर की प्लेस हो तो उसे आइसो थर्म कहते हैं यह होगे सैवेंथ दो दो एरिया को जोड़ेगा दो प्लेस ले लू कोई उसको टेंपरेचर एक मीन टेंपरेचर रियल टाइम पर सेम होगा तुसे आइसो थर्म कहेंगे एरिफ नमबर कहा है वाट टाइप अब डेजर्ट और गोवी डेजर्ट एंड अटकामा डेजर्ट यह मरुष्टल है इसको गोवी डेजर्ट और आटकामा डेजर्ट होता तो यह रेंसेडू डेजर्ट हो जाएगा रेंसेडू मतलब होता जैसे कोई इसके बीच में परवत हो गया तो जिस तरफ हावा चलेगे उसे बिंडवर्ड साइड कहते है उसके अपोगी दूसरी तरफ लेवर्ट साइड होगी तो और तो हमां पर रेंस वड़ेजर्ट होकते होगए यह वर्ट का सबसे ड्राइस्ट डैजर्ट है सबसे सूखा डेजर्ट इसको कहते हैं ना इंद्धम्र कोष्यन है। All this अग्यों ट्रम मों het क्योंकि यह यहाफ़ लूइट्मोस्पारीkk परेसर होता है और हाई टेंपरेशर होगा हाई एंपरेशर होगा हुँझत होगी और हाई टेंपरेचर के होगा क्योंकि है सन डिरेक्टली पढ़ता है यहां पर इतने रिजन नॉर्थ टू टैन डिगरी साउथ एक्वेटर यह रिजन कहते से इसलिए यहां पर इसको डोल्टरम कहते हूं अब तेंथ नंबर है वाट इस्टडी ओफ लेंड फॉर्म काल्ड जो हम लोग से माउंटेन हिल्स इन सब की स्टडी क्या कहते है इसको जियो मॉर्फोलोजी कहते है इसकी एरिया मतलब किस प्रिकार का यह मांटेन है जिस ब्लॉक मांटेन होता है इस दिखाएंग इसको तो इसका जियो मॉर्फोलोजी होगा 11 नंबर है वाट टाइप आप रॉक इस ग्रेनाइट ग्रेनाइट जो पत्थर होता वो कौन से चट्टान से बन निकलता है तो इस कांसर होगा इंट्रूशिव इगनियस रॉक करती हो जाएगा 12 नंबर है ऑन बिस डेट अफ देयर इस सन प्रत्वी किस डेट को पढ़ती है कौन से दिन तो यह चार जनवर ही होता है एप रॉक्स दो चार की बीच में रहता है क्योंकि पिछली बार यह दो 2020 में ही यह दो जनवरी को पढ़ाता है और इसको कहता है इस प्रोसेस को पैरी इलियन जब सन अर्थ के पास होता है और य 31 लाग किलोमेटर पास होता है और इसी का उल्टा होता है जिसको एपीलियन कहते जो कि फॉर्ट जुलाइक को सन और सबसे दूर होंगे वह चार जुलाइक पढ़ता है अब 11 नंबर कोशन क्या है में ब्रैंड कैसल तो यह ट्रैंस ट्रैंस इल्वैनिया रोमानिया में है य इसका यह रोमानियम पढ़ता है और यह उसको है बारिटेस साइट है आइसुड्ड़ अचुक्तल से जूस्ते अभी मनें बना टेकी वीडियो तो यह चैसले पॉनेशिया था रudy पॉलिनेसियं पढ़ता है इसमें और विझे चाहाथ है पॉलिनेसिया में हीवाइड अधो न गजेंड यह तीन आते मेंं पॉलीनेसिया में और मेलनेसिया होता है उसमें फिजी नव्लिय रिडेव केलेडोनिया सॉलमान आइल Annual पपॉय नयूगिनी इस मेलनेसिया अइलेंड में आते हैं ऐसे माइक्रोनेसिया में मार्सल आईलेंड आता पलाव नौरू एक छोटा देशे बहुत तो यह था इंट कि पिप्टिंट यह इस्तानवूल टर्की में और यह भी दोएट कि यहां को जो पॉप था उसने इसको कि पहले यह हुआ करता तो म्यूजियम इसने दोवाना फिर यह मॉस्क्त मॉस्क्त कर दिया मतलब मस्जद में और यहां सबसे पहले जो प्रेयर की थी वह यहां कि प्रेसिडेंट टर्गी के प्रेसेप्ट तयव एर ड्रोगन इन्होंने सबसे पहले प्रेयर की थी तो यह नीज में कोशन करेंट अवेर्स का भी बन सकता है तो यह हमारे 15 कोश्चन कि अब बाकि हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे